Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपको सही मार्गदर्शन करेंगे। प्रभु आपको आपके जीवन में सही रास्ता दिखाएंगे। इसके लिए हम एक वचन पढ़ेंगे, भजन संहिता उसका बत्तीस अध्याय और आठ पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है,
मैं तुझे बुद्धि दूंगा और जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें तेरी अगुवाई करूंगा। मैं तुझ पर कृपा दृष्टि रखूंगा और सम्मति दिया करूंगा। आमीन।
दोस्तों यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुझे बुद्धि दिया करूंगा। दोस्तों यदि आपको लगता है कि आपके अंदर बुद्धि की कमी है तो मैं आपसे कहूंगा इस वचन को अपने लिए क्लेम करें। प्रभु यीशु से कहें, तू मुझे अपनी समझ से भर ताकि मैं कार्यों को सही तरीके से कर सकूं। आगे परमेश्वर का वचन कहता है कि जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें मैं तेरी अगुवाई करूंगा। दोस्तों हमारा परमेश्वर हमें गाइड करने वाला परमेश्वर है, अगुवाई करने वाला परमेश्वर है, और जिस मार्ग में तुझे चलना होगा, दोस्तों जो भी आपकी प्लानिंग है, जो भी आपकी योजनाएं हैं, प्रभु उस मार्ग में आपकी अगुवाई करेगा, आपके संग संग रहेगा, आपके आगे आगे चलेगा, आपके रास्तों को सही करेगा। जैसे हम इजराइलियों के जीवन में देखते हैं कि परमेश्वर ने इजराइलियों की अगुवाई की, उस जंगल में परमेश्वर ने उनकी अगुवाई की और उन्हें सही रास्ता दिखाया। उन्हें, उन्हें उनके आगे आगे प्रभु चला, आग का खंभा बनकर, बादल का खंभा बनकर, ताकि वे लोग सही रास्ते पर चल सके। फिर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुझ पर कृपा दृष्टि रखूंगा और सम्मति दिया करूंगा।
Yes.
दोस्तों परमेश्वर आप पर अपनी कृपा दृष्टि को बना करके रखेगा। इसलिए मेरे दोस्तों आप अपने जीवन में निराश न होएं, बल्कि आप परमेश्वर से प्रार्थना करते रहें। हो सकता है आपको इस समय सही रास्ता नज़र नहीं आ रहा, आप भटक रहे हैं और सोच रहे हैं कौन सा सही रास्ता होगा, किस रास्ते पर मैं चलूं। तो परमेश्वर आपको ऐसी बुद्धि से भरेगा कि आप सही रास्ते को देख पाएंगे और परमेश्वर स्वयं आपकी अगुवाई करेगा। उस मार्ग में चलने के लिए प्रभु आपकी अगुवाई करेगा और अपनी कृपा दृष्टि को प्रभु आपके ऊपर बना करके रखेगा। दोस्तों जिस प्रकार से हम लोग दाऊद के जीवन में देखते हैं कि परमेश्वर ने दाऊद के जीवन में उसकी अगुवाई की, हर एक क्षेत्र में प्रभु ने उसकी अगुवाई की।
Yes.
और उसी प्रकार से प्रभु यीशु मसीह ने, पवित्र आत्मा ने अपने चेलों की अगुवाई की कि किस मार्ग पर उन्हें चलना है, कहाँ उन्हें सुसमाचार सुनाने के लिए जाना है, किस प्रकार से उन्हें कार्य करना है, सब कुछ परमेश्वर ने उन्हें सिखाया।
Yes.
उसी प्रकार से परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने आपको भी पवित्र आत्मा दिया है, जो पवित्र आत्मा आपको आपके जीवन में गाइड करेगा, आपको सही रास्ता दिखाएगा और उसकी कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी।
Yes.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
आमीन। सो हम प्रभु यीशु मसीह का आज की सुंदर शाम में धन्यवाद करते हैं और मैं आशा करती हूँ कि आप सब भाई बहनों ने इस वचन के द्वारा आशीष पाई है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हमारे पवित्र जिंदा परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह, हमारे उद्धारकर्ता, हमारे धन्य उद्धारक प्रभु यीशु, हम आपका धन्यवाद करते हैं। आपकी महिमा, आपकी बड़ाई, आपकी प्रशंसा करते हैं प्रभु। हम आपको प्रभु महिमा देते प्रभु, आपका आदर सम्मान करते परमेश्वर पिता। मैं आपका धन्यवाद करती हूँ, मैं धन्यवाद देती हूँ परमेश्वर कि आज दुनिया की छोर से प्रभु तेरे बेटे बेटियाँ प्रभु जो तुझसे प्रेम करते हैं और जिनसे आप प्रेम करते हैं, जिन्हें आपने चुना और बुलाया है प्रभु, उन सब पर प्रभु तेरा अनुग्रह यूं ही बना रहे प्रभु जी। ये शाम है प्रभु, ये पल है परमेश्वर तुझे धन्यवाद देने का, तेरी महिमा को करने का प्रभु, तुझसे अपनी बातों को शेयर करने का और प्रभु तेरे बातों को अपने जीवन में रिसीव करने का। प्रभु आज ये सारी बातें आपके बेटे और बेटियों के जीवन में पूरी होने पाए पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि सच में प्रभु दिन भर में आपने सुरक्षित रखा, हर एक खौफ खतरों से बचाया, हर एक नुकसान से, हर एक दुर्घटना से बचाकर प्रभु सुरक्षित प्रभु जी आज अपनी संगति में हम सबको बनाए रखा है। हमें ये प्रभु संगति का सहभागी बनाया है प्रभु, इस बात के लिए धन्यवाद। धन्यवाद कि पूरे दिन भर में प्रभु तेरा पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई करता हुआ चला प्रभु, तू अपनी सुरक्षा को प्रभु हमें देता गया प्रभु, और आज हम सब प्रभु सुरक्षित हैं, हिफाजत से हैं और प्रभु इस समय प्रभु तेरे सम्मुख उपस्थित हैं कि तुझे धन्यवाद दे सके प्रभु। हाँ प्रभु, हर एक जन प्रभु दुनिया की छोर से प्रभु जब इस प्रार्थना में सहभा-, सहभागी हैं प्रभु, वो धन्यवाद दे रहे हैं प्रभु अपनी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बातों के लिए प्रभु। और आप इन धन्यवाद की भेंटों को ग्रहण करें, आप इस धन्यवाद के विषयों को प्रभु यीशु मसीह ग्रहण करें खुदावंद, जो आपके बेटे बेटियां आपके सम्मुख लेकर आए हैं प्रभु। तेरे, तेरे नाम की महिमा होने पाए प्रभु, तेरे नाम को ऊंचा करते परमेश्वर, क्योंकि तेरा नाम सब नामों में सबसे ऊंचा और महान है। हाँ प्रभु, हम ऐसे महान नाम पर विश्वास करते हैं प्रभु, सच में तू कभी ना छोड़ने वाला और कभी ना त्यागने वाला परमेश्वर है प्रभु। धन्यवाद करते हैं कि आज के पूरे दिन भर में परमेश्वर आप हमारे क्लोज रहे, आपने हमसे प्रेम किया प्रभु, आपने हम सब की अगुवाई किया प्रभु। धन्यवाद, आज हम सबको जीवित रखा है, इस बात के लिए धन्यवाद मेरे प्रभु। जो वचन के द्वारा आज की शाम में आपने हम सबको ब्लेस किया प्रभु, अपने वचन के द्वारा ये शिक्षा दी प्रभु यीशु मसीह कि जब हम किसी मार्ग पर चले और जब हम चिंतित और निराश और परेशान हो, कोई भी रास्ता नजर ना आए, तो प्रभु ऐसे समय में प्रभु हमें क्या करना चाहिए प्रभु तेरे वचन ने हमें बताया है। और प्रभु जिस प्रकार प्रभु हमने इस वचन को देखा प्रभु यीशु मसीह, तो अपने लोगों को पिता परमेश्वर बुद्धि देता परमेश्वर पिता आप, और जिस मार्ग में उन्हें चलना होता है वहां पर आप उनकी अगुवाई करते प्रभु, अपनी कृपा दृष्टि को बनाए रखते प्रभु। हाँ प्रभु, तू बुद्धि देने वाला परमेश्वर है, तू प्रभु अनुग्रह करने वाला परमेश्वर है, अगुवाई करने वाला परमेश्वर है, कृपा दृष्टि करने वाला, सम्मति देने वाला परमेश्वर है प्रभु।
सच में मेरे खुदा, आज की शाम में ये वचन जब तेरे बेटे बेटियों ने सुना है, उसे रिसीव किया है, अपने जीवन में प्रभु इस वचन पर भरोसा किया है प्रभु, यदि उनके अंदर बुद्धि की घटी है, यदि कोई भी प्रभु बच्चे प्रभु जिनके अंदर बुद्धि की घटी है, कोई भी ऐसा जन प्रभु जो बुद्धि को प्रभु आपके लिए मांग रहा है, किसी कार्य को करने के लिए बुद्धि को मांग रहे हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से इस वचन के अनुसार आप अपने बेटे बेटियों के, उनके उनके बच्चों को, उनके परिवार के हर एक सदस्य को अपनी बुद्धि से भरे परमेश्वर पिता, वो बुद्धि दे परमेश्वर के जो असंभव कार्य है इनके जीवन में संभव होने पाए। जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह आपने चेलों को बुद्धि दिया प्रभु कि किस प्रकार प्रभु वो तेरे सेवा कार्यों को करें प्रभु, तूने दाऊद को प्रभु बुद्धि दी परमेश्वर पिता कि किस प्रकार प्रभु यीशु मसीह वो प्रभु तेरे भजनों को गाए परमेश्वर। ऐसे ही परमेश्वर पिता कि प्रभु अपने लोगों को भी अपनी बुद्धि से भरे परमेश्वर पिता। प्रभु जो पढ़, जो बच्चे पढ़ने में कमजोर हैं, यदि किसी भी चीज में कमजोर है प्रभु उन्हें बुद्धि से भरे परमेश्वर। माता पिता इस बात को लेकर चिंतित है कि उनके बच्चों, उनके बच्चे कमजोर पढ़ रहे हैं, वीक पढ़ रहे हैं, किसी भी एक सब्जेक्ट में, किसी भी कार्य में प्रभु वो वीक पढ़ रहे हैं, तो आपसे दुआ है कि उन बच्चों को बुद्धि से भरे, हर एक नौजवान को बुद्धि से भरे, हर एक बुजुर्ग को बुद्धि से भरे परमेश्वर, क्योंकि प्रभु बुद्धि तेरी ओर से प्रभु हमें मिलती है। और प्रभु यीशु मसीह जिस प्रकार वचन कहता है कि जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें मैं तेरी अगुवाई करूंगा। हाँ परमेश्वर, इस मार्ग में प्रभु, हाँ पिता, ये मार्ग जो आपके बेटे बेटियों ने चुना है, जिस मार्ग में वो चल रहे हैं, जो मार्ग अब अब वो चलने वाले हैं प्रभु यीशु मसीह, उसमें आप इनकी अगुवाई करें। हाँ प्रभु, अपने चेलों की अगुवाई की, कहाँ उन्हें जाना था, कहाँ उन्हें सुसमाचार प्रचार करना था, क्या उन्हें वो कार्य करना था, वो सब में प्रभु तेरा आत्मा उन्हें अगुवाई करता हुआ चला। उसी प्रकार तेरे बेटे बेटियों को प्रभु उनके मार्ग में प्रभु तेरा आत्मा अगुवाई करते हुए चले प्रभु, ताकि ये वचन इनके जीवन में पूरा होने पाए। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, जिस प्रकार तूने अपनी कृपा दृष्टि को दाऊद पर बनाए रखा प्रभु, जो लोग तुझ पर विश्वास करते थे उन पर बनाए रखा, आज तेरे बेटे बेटियां भी हैं प्रभु, जो तेरे लोग हैं प्रभु, जो तेरी निज प्रजा है प्रभु, जिन्हें तूने चुना है प्रभु, जिन्होंने तेरी आवाज को सुना है प्रभु जी, इन भाई इन बहनों के जीवन में अपने अनुग्रह को, अपनी कृपा दृष्टि को बनाए रखे, अपनी दया को इन पर बरसाए परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ, दया करे प्रभु जब ये कर्जे में है, दया करे प्रभु जब ये बीमारी में है, दया करे प्रभु जब इनके संतान गलत रास्ते में है, दया करे प्रभु यीशु मसीह जब इनके ऊपर बहुत ज्यादा लोन चढ़ा है, दया करे प्रभु जब परिवार की स्थिति बिगड़ी हुई है प्रभु, दया करे प्रभु जब कोई भी रोजगार का साधन नहीं, दया करे प्रभु जब कोई भी जीवन साथी प्रभु अभी तक इन्हें नहीं मिल पाया है, कोई भी रोजगार नहीं मिल पाया प्रभु, दया करे, ये कृपा दृष्टि अपने बेटे बेटियों पर बनाए, उनके प्रार्थना का उत्तर दे, उन पर अनुग्रह करे, उन पर दया करे प्रभु। और इस वचन के अनुसार जो आज की शाम में तेरे लोगों ने सुना है वो प्रभु इनके जीवन में कार्य करे, प्रैक्टिकली वर्क करे। हाँ परमेश्वर, तेरा वचन जीवित और सामर्थी है, उसी सामर्थी वचन के द्वारा तेरे लोग आशीष पाए। मेरे प्रभु, आज के दिन में इस शाम में प्रभु हम हर एक उस बीमार व्यक्ति के लिए, हर, हर एक उस बीमार बच्चे के लिए, हर एक उस बीमार नौजवान के लिए, हर एक बीमार बुजुर्गों के लिए हम दुआ करते हैं यीशु तेरे पवित्र नाम से, क्योंकि पिता से जब हम तेरे नाम से कुछ मांगते हैं तो तेरा वचन कहता है कि वो तुम्हारे लिए करेगा। हाँ परमेश्वर यीशु मसीह तेरे नाम से मैं पिता से विनती करती हूँ कि आज जितने लोग अस्वस्थ, रोगी, बीमार, चोट में है, तकलीफ में है, घाव है, उनके शरीरों में इन्फेक्शन है, एलर्जी है, नाना प्रकार के रोग हैं, यीशु के नाम से उनकी बीमारियों को मैं इसी समय आज्ञा देती हूँ, इसी समय डांट कर आज्ञा देती हूँ कि इनके शरीरों से निकल कर चली जाए। हर एक बीमारी चली जाए यीशु मसीह के नाम से, हर एक चोट चंगी हो जाए यीशु मसीह के नाम से, हर एक घाव चंगा हो जाए यीशु मसीह के नाम से। प्रभु हर एक पीढ़ियों से चलने वाली बीमारी, लंबे समय से चलने वाली बीमारी, जिस बीमारी में आज ये है प्रभु यीशु के नाम से वो बीमारी इसी समय उन्हें छोड़कर जाए यीशु के नाम से। हर एक दर्द यीशु के नाम से जाए, हर एक एलर्जी, हर एक इन्फेक्शन यीशु मसीह के नाम से जाए, हर प्रकार का रोग इनके शरीरों से जाए, इनकी हड्डियां, मांसपेशी, इनका स्किन यीशु मसीह के नाम से हील हो जाए। प्रभु सर के बालों से लेकर पैर तक प्रभु आप इन्हें छूकर चंगा करें। हाँ परमेश्वर आपने इन्हें चंगा किया यीशु, धन्यवाद कि आपने इन्हें चंगा किया, क्योंकि प्रभु तू अपने लोगों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखता है। आप जानते हैं कि आपके लोग तकलीफ में और आपने इस तकलीफ से उन्हें छुटकारा दिया, इस शाम में तूने उनकी सुधि लिया, धन्यवाद प्रभु यीशु। जब तेरे बेटे बेटे निरंतर हमारे साथ इस प्रार्थना में बने हैं प्रभु, आप उन्हें, उनके परिवार को, उनके घराने को आशीष देकर उन्हें बढ़ाइए प्रभु। धन्यवाद करते हैं। आज रात में अच्छी नींद को मांगते हैं परमेश्वर, आपके लोगों के लिए चैन को मांगते हैं परमेश्वर, कि प्रभु तेरे लोग जब प्रभु दिन भर में बहुत सारा वर्कलोड होने के कारण प्रभु, स्ट्रेस होने के कारण, चिंताएं परेशानियां होने के कारण प्रभु जब रात भर सोचते हैं तो प्रभु सो नहीं पाते हैं। तो आज प्रभु आपसे दुआ है कि वो चैन भरी नींद, सुख भरी नींद आप इन्हें दे, ताकि नया दिन जब ये देखें तो प्रभु तेरी महिमा को करने पाए। धन्यवाद करते हैं, सारी बातों में हम आपको आदर महिमा देते हैं, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।